चौकेदार के साथ है, one more thing, अपकी बार मोधी सरकार नहीं, बार बार मोधी सरकार, प्राउट से मैं भी चौकेदार, मैं भी चौकेदार, चरेंद मैं आप लोगों को राम नौमी और डक्टर भीम राम बेदिकर की जैनती का हार्दिक सुरकामनाय देता हूं, साथ ही सोप प्रिकट करता हूं, कि 13 अपरेल 2019 को जलिया बाले बाग में नर भीषन नर संगार हुआ था, उनको मैं भावपूर संधांजली देता हूं, साथ ही अंग्रेजों ने किया था, और ये राहुल गांधी का मामा थे, भाईयों प्रभू स्री राम जब रावन के उपर चरहाई किये, जब रावन से युद्ध लड़ने के लिए चले थे, तो दलितों को, बंचीतों को, पुचलों को, अतिपिछराओं को साथ ले करके चले थे क्योंकि रावन से लड़ने के लिए उनको, उनहीं जैसे लोगों की जरुरत थी, और उनको लगा कि मैं इन लोगों को साथ ले के चलूँगा, तो ज़्यादा बेहतर होगा, प्रभू स्री राम ने हमेशा सभी के साथ बढ़ाबरी करा, सभी को एक सामान माना, किसी के साथ भेद भाव नहीं करने का संदेश देते हुए इस धर्ती पे आये, और एक राजपुत राजा के मदद से इंग्लैंड भाईयो, मैं आपको एक बहुत जरूरी बात कहना चाहता हूँ, इस देश के अंदर जो लोग लोग तंत्र की हत्या करते हैं, इस देश के अंदर जो लोग लोग तंत्र की हत्या करते हैं, सम्मिधान को ठेश पहुंचाते हैं, उन्हों को सम्मिधान की हीत ऐसी और सच्चि सेकुलर का दरजा दे दिये जाता है भाईयों हमारे देश के अंदर डॉक्टर भीम रामबेदकर ने सभी बैक्तियों को अपना-पना मत पडियों करने का मौलिक अधिकार दिया है अभी इस चुनाब में ही नहीं बहुत सारे चुनाबों में वैसा देखने को मिला है कि कोई बैक्ति अगर कोई विसेस पार्टी की अनुवाई है या उनको बोट देना चाहता है तो उसको जबरन उसको पीटा जाता है मारा जाता है दबाया जाता है कई बार बंगाल जैसे र सैकूलर और लोकतंद्र का सच्चाही दैसी बताया जाता है सेम उसी तरह से उसी तरह से ढक्टर भीमड़ा अम्बेदकर की जो बते हैं वार बीचार हैं उसको धजी उुडाने वाइले लोग अपने आपको ढक्टर भीमड़ा अम्बेदकर के निवाई מת उनको छात्रविर्ति दिया उनके मदद से वह इंगलाइन निचा करके बैरिश्टर की कानून की पढ़ाई की डॉक्टर भीम्रा अबेदकर की जितनी जात बाते मैं जानता हूं मैं आप लोग से शेयर करना चाहता हूं डॉक्टर भीम्रा अबेदकर किसी के साथ भेदभाव नहीं होने देना चाहते थे किसी के साथ भेदभाव नहीं करने का संदेश देते थे जो इनके तथा कथित अनुवाई दूसरों के साथ भेदभाव करना सिखाते हैं जाती बात सिखाते हैं लरना सिखाड़े हैं डॉक् बहुत सारी पुरानी चीजे थी बहुत सारी यादे थी जितको निखाराइन होने और देश को ही ने पुरे विश्व को उन्हें पूरे बहुत कराया उनकी अच्छाईों से रूबरू कराया फिर भी मोदी सरकार को कुछ लोग दलित बिरोधी बताते हैं यह गलत है जो लोग इस देश को तोरने आचाते हैं जो लोग इस देश के लोगों को मारना चाहते हैं जो लोग असल में नफरत फैलाते हैं उन लोगों को सेकुलर और देश के सच्छे हिताशी कैसे कह सकते हैं कॉंग्रेस हमेशा हिंदों से नफ्रत किया, गाली दिया डॉक्टर भीम्रा अम्बेदकर का अनुआई जो तथा कती तनुआई है जो अपने आपको प्रोपोगेंडा करते हैं कि मैं उनके अनुआई हूँ मैं समझता हूँ कि वो लोग डॉक्टर भीम्रा अम्बेदकर को नहीं मानते हैं उनके नाम पे राजनीत करते हैं इसका दो कारण मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ पहला कारण कि डॉक्टर भीम्रा अम्बेदकर कभी भी इसलाम के साथ कर जोड़ नहीं किये दूसरा कारण कि जो लोग अपने आपको दलित हिटेशी कहते हैं लेकिन जब दलितों पर अत्याचार हो रहा होता है तो लोग कहीं नजर नहीं आते हैं नजर आना दूर की बात है उसके बिरोध में एक सब्द नहीं बोलते हैं आज फर एक्जामपल समस्तिपूर में हत्या हुई दलित की हत्या हुई द्योधा गौँ जैनगर में धलितों को सताया गया तिरूता में मारा गया रेप किया गया डलोखड में रेप हुआ और बहुत सारी बाते हैं जो मैं खुल कर नहीं कहना चाहता हूँ क्योंकि यह पब्लिक प्लेस है मैं आपको यही कहूँगा कि अपनी सोचन सकती और बहुत समझधारी से अपना मत का परियोग करें हमारा एक-एक मत हमारी जिन्दगी में प्रिजेंट फास्ट फ्यूचर तीनों डिसाइड करता है इसलिए बोट देने से पहले हजार बार सोचे अच्छे बुरे में फर्क को समझे अगर कनफ्यूजन हो तो गुगल पर सर्च करें फेस्बुक पर सर्च करें नियूज देखें अपने दोस्तों से बाते करें सारी बातें सोच बिचार करके एक हजार बार नहीं एक लाख बार सोच करके किसी एक बैक्ती को बोट दें एक पार्टी को बोट दें कम से कम कॉंग्रेस जैसे देश्टर ही पार्टी को तो बोट नहीं दीजे चाहे आप धलित हूँ चाहे आप सवर्ण हूँ चाहे आप उभीसी हूँ ईभीसी हूँ करनी सेना ने नोटा दावाया और वहाँ पे राज्थान भात्याए होने लगी हिंदू की जैसिर राम जै भीम जै हिंद जै भारत